Bhojpuri film industry में Pawan Singh और दिनेश लाल यादव उर्फ Nirahua की बात की जाती है तो सबसे पहले उनकी सुपरहिट फिल्मों को लेकर ही चर्चा की जाती है। वैसे तो ये दोनों ही सुपरस्टार्स एक्टिंग के मामले में एक दूसरे से बढ़कर हैं, लेकिन अगर इनकी दोस्ती की बात की जाए तो ये दोनों सुपरस्टार्स अपनी दोस्ती में किसी तरह से कोई आंच नहीं आने देते हैं। अगर बात दोस्ती की हो रही है तो आपको ये भी बता देते हैं कि Nirahua और Pawan Singh की दोस्ती कब हुई थी। भाई इनकी ये दोस्ती बड़े ही अनोखी तरह के हुई थी। जब आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिनों पहले Nirahua Pawan Singh एक जन्मदिन पर गए हुए थे और वहां पर उन्होंने अपनी बातचीत के दौरान कहा कि पवन जी मेरे छोटे भाई की तरह हैं और उनसे मेरी मुलाकात उस समय हुई थी जब हम लोग गाना गाते थे और एल्बम निकालते थे और तब से वो मेरे काफ़ी अच्छे दोस्त हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं भगवान से यही दुआ करता हूं कि हमारी दोस्ती में कोई भी दरार ना आए। नेक्स्ट नाइन न्यूज़ रूम के लिए अभिलाष की रिपोर्ट।